हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संदीप कुमार गौर और आज हम डिस्कस करने वाले हैं network diagram टॉपिक पर। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का इंट्रोडक्शन देखा था, जिसमें हमने ये देखा था कि प्रोजेक्ट क्या होता है। तब हमने डिस्कस किया था कि प्रोजेक्ट जो होता है वो हमारे कुछ इंटर रिलेटेड एक्टिविटीज़ होती हैं और उन एक्टिविटीज़ के कॉम्बिनेशन को हम प्रोजेक्ट बोलते हैं। साथ में हमने ये भी देखा था कि जब हम प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पर काम करेंगे तो दो मेथड या दो टेक्निक हमको यूज़ करनी रहती है। फर्स्ट थी हमारे पास PERT, project evaluation and review technique, और सेकंड थी हमारे पास CPM, critical path method. दोस्तों, उन दोनों मेथड पर काम करने के लिए हमको जो एक्टिविटीज़ पर काम करना रहता है या जो प्रोजेक्ट पर काम करना रहता है उनको रिप्रेजेंट करने के लिए network diagram का यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट अगर हम टॉपिक पढ़ रहे हैं और इसमें हम PERT और सीपीएम पढ़ने वाले हैं, तो सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है अब हमारा वो है network diagram, क्योंकि इसके बेस पर ही हम हमारा प्रोजेक्ट को रिप्रेजेंट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि network diagram क्या होता है। It is the graphical representation of logically and sequentially connected arrows and nodes representing activities and events of a project. तो दोस्तों, जब भी हम किसी प्रोजेक्ट के एक्टिविटीज़ और इवेंट को ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो हम किसके द्वारा करेंगे? network diagram के द्वारा करेंगे। यहाँ पर हम यूज़ करेंगे एरोस का और नोड्स का। जो एरोज यहाँ पर होते हैं वो यहाँ पर एक्टिविटीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं और जो नोड्स यहाँ पर होते हैं वो यहाँ पर इवेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। तब हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो network diagram होता है उसके बेस पर हम एक्टिविटीज़ और इवेंट का जो लॉजिकल और सिक्वेंशियली कनेक्शन होता है उसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर सकते हैं। network diagram बनाने के लिए यहाँ पे कुछ उसके कंसेप्ट होते हैं, कुछ बेसिक डेफिनेशंस होती हैं। तो आइए दोस्तों, हम देखते हैं कि network diagram में क्या-क्या यूज़ होता है। network diagram के लिए सबसे पहली डेफिनेशन है वो है एक्टिविटी। एक्टिविटी के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर एनी इंडिविजुअल ऑपरेशन और जॉब और टास्क, अगर कोई भी इंडिविजुअल ऑपरेशन हो या फिर कोई भी जॉब हो या फिर कोई भी टास्क हो, इस सबको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं? एक्टिविटी बोलते हैं। एक्टिविटी के यहाँ पे दोस्तों चार टाइप होते हैं हमारे पास, आप देख रहे हैं यहाँ पे। सबसे पहला जो टाइप है वो है प्रीडिसेसर एक्टिविटी, सेकंड है सक्सेसर, थर्ड है कॉन्करेंट और फोर्थ है डमी। हमारे पास कोई भी ऑपरेशन हो या फिर कोई भी जॉब हो या फिर कोई भी टास्क हो, उसको क्या बोला जाएगा? एक्टिविटी बोला जाएगा। हम जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास कोई एक्टिविटी है ए, ठीक है दोस्तों। अब एक्टिविटी ए है और कोई एक्टिविटी है बी। अब इनका जो प्रेसिडेंस है या इनका जो रिलेशनशिप है वो कुछ इस तरह से है कि ए के ख़त्म या समाप्त होने के बाद ही कौन हो रहा है? बी स्टार्ट हो रहा है। मीन्स अगर एक्टिविटी ए समाप्त हो रही है उसके बाद कौन शुरू हो रहा है? बी शुरू हो रहा है। तब ए यहाँ पे पहले हो रही है और बी उसके बाद में हो रही है। तो जो भी एक्टिविटी किसी एक्टिविटी के पहले हो रही है वह है कहलाती है प्रीडिसेसर एक्टिविटी। और यदि कोई एक्टिविटी किसी एक्टिविटी के बाद में हो रही है तब वह कहलाएगी उसकी सक्सेसर एक्टिविटी। यहाँ पे एक्टिविटी को शो करने के लिए हम एरो का यूज़ करते हैं और जहाँ पर वो स्टार्ट या फिनिश होती है उसको शो करने के लिए हम नॉट्स का यूज़ करते हैं। तब मैं इस तरह से कुछ बना लेता हूँ। ये ए का स्टार्ट पॉइंट है और ये उसका एंड पॉइंट है। एक्टिविटी ए यहाँ से शुरू हुई है और यहाँ पे जाके समाप्त हुई है। अब मैं यहाँ से शुरू करता हूँ एक्टिविटी बी को। तब एक्टिविटी बी के लिए ये पॉइंट हो जाता है स्टार्ट पॉइंट और ये पॉइंट हो जाएगा उसका एंड पॉइंट। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि एक्टिविटी ए के समाप्त होने के बाद एक्टिविटी बी शुरू हो रही है। इसका मतलब एक्टिविटी बी के लिए एक्टिविटी ए प्रीडिसेसर एक्टिविटी है और एक्टिविटी ए के लिए एक्टिविटी बी सक्सेसर एक्टिविटी है। तो दोस्तों सिंपल शब्दों में यह है कि अगर किसी एक्टिविटी के समाप्त होने के बाद कोई एक्टिविटी शुरू हो रही है तब वह उसकी सक्सेसर है, और जो एक्टिविटी किसी एक्टिविटी के शुरू होने से पहले समाप्त हो चुकी है तो वह उसकी प्रीडिसेसर एक्टिविटी है। अब थर्ड एक्टिविटी के बारे में बात करते हैं, कॉन्करेंट एक्टिविटी। यदि यहाँ पे एक्टिविटी ए के समाप्त होने के बाद बी स्टार्ट हो रही है और इसके साथ साथ एक और एक्टिविटी है सी, वह भी यहाँ पर शुरू हो रही है। मीन्स एक्टिविटी ए यहाँ पे समाप्त हो रही है और इसके समाप्त होने के बाद बी और सी दोनों ही यहाँ से स्टार्ट हो रही है, तब बी और सी आपस में कॉन्करेंट एक्टिविटी कहलाती हैं क्योंकि इनका स्टार्टिंग पॉइंट सेम है। थर्ड एक्टिविटी है डमी एक्टिविटी। यहाँ पर प्रीडिसेसर, सक्सेसर और कॉन्करेंट ये जो एक्टिविटीज़ होती हैं इनकी कोई ना कोई वैल्यू होती है। जैसे अगर हम बात करें एक्टिविटी ए के बारे में तो ये इसका स्टार्ट पॉइंट है और इसका एंड पॉइंट है। मीन्स यहाँ से यहाँ तक जो इसका प्रोसेस रहेगा उसके लिए कोई ना कोई वैल्यू रखेगी, या तो सेकंड में इसका टाइम होगा या आवर्स में होगा या मिनट्स में होगा या डिस्टेंस होगी तो किलोमीटर में हो सकती है, या कोई भी यहाँ पे वैल्यू इसके पास होगी। लेकिन डमी एक्टिविटी के पास कोई भी वैल्यू नहीं होती है। डमी एक्टिविटी का यूज़ जो हम यहाँ पे एक network diagram बनाते हैं उसका जो लॉजिकल सीक्वेंस होता है उसको कंप्लीट करने के लिए डमी एक्टिविटी का यूज़ किया जाता है। जैसे अब यदि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एक्टिविटी ए के बाद बी और सी शुरू हो रही है, अब कुछ ऐसा सीक्वेंस यहाँ पे बनता है कि एक्टिविटी डी यहाँ पे शुरू हो रही है, लेकिन कंडीशन ये है कि बी और सी जहाँ पे कंबाइंड होगी उसके बाद ही डी को शुरू कर सकते हैं। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि बी यहाँ पर है और सी यहाँ पर फिनिश हो रही है, तब हम इसको क्या करते हैं, डमी एक्टिविटी से कंबाइन करते हैं।
जो हमारे पास एक्टिविटीज़ होती हैं उनको सॉलिड यहाँ पे लाइन से आपको रिप्रेजेंट करना है और जो डमी एक्टिविटी होती है उसको डैश्ड लाइन से आपको रिप्रेजेंट करना रहता है। तो इसका मतलब क्या होगा, ये डमी एक्टिविटी है और हमने उसको यहाँ से यहाँ तक ड्रॉ किया हुआ है। That means अब सी और बी, जो बी एक्टिविटी थी और जो सी एक्टिविटी थी वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है और अब हम यहाँ से शुरू करते हैं हमारी डी एक्टिविटी को। तो दोस्तों डमी एक्टिविटी कोई भी यहाँ पे वैल्यू नहीं रखती है, इसका यूज़ सिर्फ हम हमारे network diagram का जो लॉजिकल सीक्वेंस होगा उसको कंप्लीट करने के लिए यूज़ करते हैं। तो दोस्तों ये है हमारे पास एक्टिविटीज़। एक्टिविटीज़ का मीनिंग क्या रहेगा, कोई भी अगर आप इंडिविजुअल ऑपरेशन लेते हैं या कोई भी जॉब है या कोई भी टास्क है तो इनको बोला जाता है यहाँ पे एक्टिविटीज़। और एक्टिविटीज़ के हमारे पास चार टाइप होते हैं, प्रीडिसेसर, सक्सेसर, कॉन्करेंट और डमी। अब हम देखते हैं हमारी सेकेंड डेफिनेशन। सेकेंड में है हमारे पास event, the beginning and end point of an activity. That means किसी भी एक्टिविटी का स्टार्टिंग पॉइंट और उसका एंड पॉइंट, ये जो स्टार्टिंग और एंड पॉइंट होते हैं उन्हीं को हम क्या बोलते हैं यहाँ पे इवेंट बोलते हैं। जैसे अभी हम यहाँ पे देख रहे थे, ये हमारी एक्टिविटी ए है, ये यहाँ पे स्टार्ट हुई और यहाँ पे ये एंड हो रही है। तो ये जो पॉइंट्स होते हैं स्टार्ट और एंड, इन्हीं को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, इवेंट बोलते हैं। ओके दोस्तों, इवेंट भी यहाँ पे हमारे तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट होता है मर्ज इवेंट, सेकंड होता है वर्स्ट और थर्ड होता है मर्ज एंड वर्स्ट इवेंट। यदि कोई एक्टिविटी है, जैसे यह है एक्टिविटी ए और कोई एक्टिविटी है बी, यदि दो या दो से ज़्यादा एक्टिविटीज़ का जो एंड पॉइंट है वो किसी एक इवेंट पे जाके मर्ज हो रहा है, that means कोई भी दो या दो से ज़्यादा एक्टिविटीज़ का जो एंड पॉइंट है वो यदि सेम है, तब यहाँ पे जो इवेंट होता है ये इवेंट कहलाता है आपका मर्ज इवेंट। ये जो इवेंट है दोस्तों ये क्या कहलाएगा, मर्ज इवेंट। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो या दो से ज़्यादा एक्टिविटीज़ का एंड पॉइंट सेम है। इसी तरह सेकंड पर हम बात करते हैं वर्स्ट इवेंट। यदि दो या दो से ज़्यादा एक्टिविटीज़ का स्टार्टिंग पॉइंट यदि सेम है, जैसे आप ये देख रहे हैं कि ये जो पॉइंट है, ये जो स्टार्टिंग पॉइंट है, ये एक्टिविटी ए और एक्टिविटी बी के लिए दोनों के लिए सेम है, तब इस इवेंट को बोला जाता है बस्ट इवेंट। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मर्ज एंड बस्ट लिखा हुआ है, इसका मतलब यदि कोई इवेंट ऐसा है जहाँ पर एक से ज़्यादा एक्टिविटी का जो एंड पॉइंट है वो सेम है और एक से ज़्यादा एक्टिविटीज़ का स्टार्टिंग पॉइंट भी सेम है, तब ये जो इवेंट है ये कहलाता है आपका मर्ज एंड वर्स्ट इवेंट। जैसे यहाँ पर एक्टिविटी ए और एक्टिविटी बी फिनिश हो रही है, तब ये इसके लिए क्या हो गया, मर्ज इवेंट हो गया, और यहीं से एक्टिविटी सी और एक्टिविटी डी स्टार्ट हो रही है, तब ये जो इवेंट है ये मर्ज एंड बस्ट इवेंट कहलाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात और ध्यान रखनी है, जब भी हम किसी एक्टिविटी को रिप्रेजेंट करते हैं तब उसको रिप्रेजेंट करने के दो तरीके होते हैं। फर्स्ट होता है हमारे पास एक्टिविटी ऑन एरो और सेकंड होता है एक्टिविटी ऑन नोड। जैसे यदि मैं यहाँ पे कुछ इस तरह का डायग्राम बनाता हूँ, तब यहाँ पे हमने एरो के ऊपर एक्टिविटी को शो किया हुआ है, तब ये कंसेप्ट कहलाता है एक्टिविटी ऑन एरो। लेकिन यदि मैं यहाँ पे नोड के ऊपर या फिर इसके अंदर यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरह से, तब ये कंसेप्ट हमारा कहलाता है एक्टिविटी ऑन नोड। तो हम दो में से किसी एक कंसेप्ट का यूज़ करते हैं जिसके बेस पर हम हमारा network डायग्राम को बनाते हुए चलते हैं। तब दोस्तों हम हमारे एग्जाम्पल में यहाँ एक्टिविटी ऑन एरो का यूज़ करेंगे। थर्ड जो डेफिनेशन है वो है सीक्वेंसिंग। सीक्वेंसिंग में हम क्या करते हैं, maintain the precedence relationship. That means अब हमारे पास कुछ एक्टिविटीज़ होंगी और एक्टिविटीज़ किस तरह से होती हैं, इंटर रिलेटेड, मतलब आपस में रिलेशन में होती हैं। तब हम उनका क्या करते हैं, रिलेशनशिप को मेंटेन करते हैं कि कौन सी एक्टिविटी किस एक्टिविटी के पहले आएगी या कौन सी एक्टिविटी किस एक्टिविटी के बाद में आएगी या फिर कौन-कौन सी एक्टिविटी एक साथ प्रोसेस कर सकती हैं। ओके दोस्तों, तो ये जो रिलेशनशिप होता है इसको बोला जाता है प्रेसिडेंस रिलेशनशिप और इसको जो मेंटेन किया जाता है उसी को हम बोलते हैं यहाँ पे सीक्वेंसिंग। तो दोस्तों network डायग्राम बनाने के लिए आपको ये तीन डेफिनेशन ध्यान रखना है कि एक्टिविटीज़ क्या होती हैं और उनके क्या-क्या टाइप्स होते हैं। फिर सेकंड होता है इवेंट और उनके टाइप्स क्या होते हैं और थर्ड रहता है उनका सीक्वेंसिंग। तो दोस्तों जब भी आप network डायग्राम यहाँ पे बनाएंगे, हम आगे अपने आने वाले वीडियोस में देखेंगे network डायग्राम किस तरह से बनते हैं, तो हम देखेंगे। लेकिन आपको ये भी देखना है कि network डायग्राम बनाते समय कुछ एरर्स होती हैं, तो वो एरर्स कौन-कौन सी होती हैं और वो एरर्स आपको नहीं करनी है। तो आइए हम डिस्कस करते हैं कि network डायग्राम में कौन-कौन सी एरर्स हो सकती हैं। तो फ्रेंड्स network डायग्राम जब हम बनाते हैं तो उसमें तीन तरह की एरर कॉमन होती है, common errors in network diagram या फिर drawing network. तो दोस्तों तीन जो एरर्स होती हैं उसमें फर्स्ट है हमारे पास डेंगलिंग, सेकंड है लूपिंग और थर्ड है रिडंडेंसी। तो एक एक करके इनको समझ लेते हैं। फर्स्ट है dangling. To disconnect an activity before the completion of all activities in a network diagram is known as dangling. तो दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि जब आप network डायग्राम बनाते हुए चलते हैं, जैसे मैं मान लेता हूँ कि यहाँ पर सबसे पहले हमने कोई एक्टिविटी ए ले ली थी है, फिर इसके बाद कोई एक्टिविटी है बी और यहाँ पर कोई एक्टिविटी है सी, फिर यहाँ से एक, एक एक्टिविटी है डी, फिर है कोई एक्टिविटी ई, और इस तरह से एक्टिविटीज़ आगे चलती हुई हमारे प्रोजेक्ट को कंप्लीट करती हुई चलती है। तो दोस्तों यहाँ पर प्रोजेक्ट कंप्लीट आगे कहीं जाके होगा, लेकिन उससे पहले ये जो एक्टिविटी है ये यहाँ पे डिस्कनेक्ट हो गई है और आगे कहीं भी यहाँ पे कंबाइंड या मर्ज नहीं हो रही है। तो ये जो इस तरह की एरर है कि आपका प्रोजेक्ट कंप्लीट होने से पहले ही आपके एक जो एक्टिविटी है, एक से ज़्यादा एक्टिविटी है, वो डिस्कनेक्ट हो जाती है, तब ये जो एरर है ये कहलाती है डेंगलिंग एरर। और इस तरह की कोई भी एरर आपके network diagram में नहीं होनी चाहिए। इसका मीनिंग क्या रहेगा कि यदि आप एक्टिविटी ए करते हैं उसके बाद बी करते हैं और यदि आप एक्टिविटी सी को फॉलो करते हैं तब आप यहाँ पे आके रुक जाओगे और आपका प्रोजेक्ट कभी भी कंप्लीट नहीं होगा। तो ये जो इस तरह की एरर होती है जिसमें प्रोजेक्ट के कंप्लीट होने से पहले ही कोई भी एक्टिविटी डिस्कनेक्ट हो जाती है, तब ये जो एरर है ये कहलाती है आपकी डेंगलिंग एरर। सेकेंड है दोस्तों लूपिंग। लूपिंग एरर को यहाँ पे साइकिलिंग एरर भी बोला जाता है। Drawing an endless loop in a network is known as an error of looping. जैसे हम यहाँ पे कोई एक्टिविटी बनाते हैं, ए एक्टिविटी है, इसके बाद बी एक्टिविटी है, अब यहाँ पे कोई एक्टिविटी है सी, और यहाँ पे हम फिर आगे बढ़ते हुए चलेंगे। लेकिन यहाँ से कोई एक्टिविटी है डी, उसके बाद कोई एक्टिविटी हो जाती है ई, और ये वापस से यहाँ आ जाती है, ई के बाद एफ कर लेते हैं। ओके दोस्तों, तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, एक्टिविटी ए है, फिर बी है, फिर यहाँ पे सी से हम आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन अगर हम डी को फॉलो करते हैं तब डी, ई और एफ, और यहाँ पे बाद में यहीं पर हम आते हैं। तो इस तरह का जो साइकिल यहाँ पे जो लूप क्रिएट हो रहा है, इसके बेस पर क्या होगा कि हम कभी भी यहाँ से आगे नहीं बढ़ सकते और बार-बार हमको इन्हीं एक्टिविटीज़ को फॉलो करना पड़ेगा। तो इस तरह की जो एरर होती हैं उनको बोला जाता है लूपिंग या फिर साइकिलिंग एरर। एक्टिविटीज़ का लूप यहाँ पे क्रिएट नहीं होना चाहिए। थर्ड जो एरर है दोस्तों वो है रिडंडेंसी। रिडंडेंसी का मीनिंग क्या रहेगा, unnecessarily inserting the dummy activities in a network logic is known as the error of redundancy. इससे पहले अभी हमने डिस्कस किया था एक्टिविटीज़ पर। एक्टिविटीज़ में हमने फोर्थ टाइप देखा था डमी एक्टिविटी, और डमी एक्टिविटी की डेफिनेशन हमने ये देखी थी कि उस एक्टिविटी का कोई वैल्यू नहीं होती, लेकिन हम उसका यूज़ करते हैं सिर्फ हमारे network diagram के लॉजिक को कंप्लीट करने के लिए। लेकिन उसका यूज़ तब किया जाता है जब हमको उसकी ज़रूरत हो, अननेसेसरी आपको उसका यूज़ नहीं करना है। जैसे यदि यहाँ पे मैं बात करूँ, कोई एक्टिविटी है ए, फिर कोई एक्टिविटी है बी, और यहाँ पे कोई एक्टिविटी है सी, फिर कोई एक्टिविटी है डी। ओके दोस्तों, अब कंसेप्ट कुछ इस तरह के हैं कि सी और डी के मर्ज होने के बाद ही आप न्यू एक्टिविटी को स्टार्ट कर सकते हैं और वो है यहाँ पे ई। मीन्स जहाँ पे सी और डी कंप्लीट हो जाएंगी, फिनिश हो जाएंगी, उसके बाद आप किसको स्टार्ट करोगे, ई को स्टार्ट करोगे। लेकिन यहाँ पे डायग्राम कंप्लीट आपका हो नहीं रहा है, तब आप क्या करोगे, इसको इस तरह से लॉजिकल सीक्वेंस को कंप्लीट करने के लिए एक डमी एक्टिविटी यहाँ पे ले लेते हो। तो यहाँ पर क्या मीनिंग होगा कि सी यहाँ पर पहुँच चुकी है, मीन्स सी और डी यहाँ पे मर्ज हो रही है, और उसके बाद हम किसको स्टार्ट कर सकते हैं, ई को स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन यदि आप यहाँ पे ध्यान से देखें तब ये जो एक्टिविटी हमने बनाई है सी यहाँ पर, इसको मैं डायरेक्टली यहाँ पे ज्वाइन कर सकता हूँ, तब ये एक्टिविटी सी यहाँ पर भी बन सकती है। अगर मैं यहाँ से यहाँ इसको ज्वाइन कर देता हूँ तब डमी एक्टिविटी की हमको ज़रूरत नहीं होगी। इसका मतलब ये हमने यहाँ पे अननेसेसरी ली है, तब ये यहाँ पे कहलाती है रिडंडेंसी की प्रॉब्लम। तो दोस्तों ये जो हमने यहाँ पे डमी एक्टिविटी ली है ये यहाँ पे रिडंडेंसी की प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। तो दोस्तों जब आप अपना network diagram यहाँ पे बनाएंगे, ड्राइंग करेंगे, तो आपको ये तीन तरह की एरर को सॉल्व करते हुए चलना है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का डिस्कशन network diagram पर। नेक्स्ट वीडियोस में हम ये देखेंगे कि network diagram किस तरह से कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं। ओके फ्रेंड, तो अगर आपको आज का मेरे वीडियो पसंद आया है तो मेरे वीडियोस को ज़रूर लाइक करें और शेयर करें, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों।